हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, good evening and welcome to my channel spreading Gyan. तो दोस्तों, आप सभी लोगों को एक बार स्वागत है फिर से। और दोस्तों, हम लोगों ने पढ़ लिया है गायों के और भैंसों के आंकड़े, हम इन दोनों को पढ़ चुके हैं दोस्तों। दोस्तों आज हम पढ़ेंगे बीसवीं पशु गणना के भेड़ों के आंकड़े। किसके दोस्तों? भेड़ के आंकड़े हम पढ़ेंगे। अगर वीडियो मेरा पसंद आ रहा है, कंटेंट पसंद आ रहा है तो दोस्तों चैनल को सब सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक और शेयर करें। दोस्तों बात करते हैं भेड़ों पर। भेड़ें जो है दोस्तों, आपका राजस्थान का कौन सा स्थान है? तो राजस्थान का भेड़ों में आपका चौथा स्थान है दोस्तों। कहाँ, कौन सा स्थान है? चौथा स्थान है। भेड़ों के अंदर दोस्तों आपके यहाँ पे कितनी? बारह पॉइंट पचानवे प्रतिशत। मैं पहले ही बता चुका हूँ कि गायों के और भैंसों में वृद्धि हुई है, बाकी सब में आपके कमी हुई है दोस्तों। तो भेड़ों में आपके कितनी? बारह पॉइंट पचानवे प्रतिशत की कमी हुई है दोस्तों। गायों में आपकी फोर पॉइंट फोर वन की वृद्धि हुई है, भैंसों में भी फाइव पॉइंट फाइव थ्री की वृद्धि हुई है। ठीक है दोस्तों, तो अगर लिख लें गाय में है तो कितनी है? तो गाय में आपकी प्लस दोस्तों फोर पॉइंट फोर वन है। ठीक है, और भैंस में है तो कितनी है दोस्तों? उसमें आपकी plus five point five three है। ठीक है दोस्तों, परंतु भेड़ों में आपकी बारह पॉइंट पचानवे प्रतिशत कमी हुई है। ठीक है, मैक्सिमम भेड़ें आपकी कहाँ पे हैं? तो मैक्सिमम दोस्तों आप याद रखिए कहाँ पे हैं? बाड़मेर में। कहाँ पे है? बाड़मेर में दोस्तों। और मिनिमम की बात करें तो कहाँ पे हैं? वो है आपकी बांसवाड़ा में। कहाँ पे दोस्तों? बांसवाड़ा में। तो मैक्सिमम कहाँ पे है? बाड़मेर में। मिनिमम कहाँ पे है? बांसवाड़ा में। ठीक है, क्लियर। समस्त भेड़ों का लगभग दस पॉइंट तिरसठ प्रतिशत है। कुल पशु संपदा इतना याद रखने की जरूरत नहीं है। आप याद रखिए चौथे नंबर पर हैं और कमी हुई है कितनी? बारह पॉइंट पचानवे मैक्सिमम बाड़मेर में और मिनिमम कहाँ पे? बांसवाड़ा में दोस्तों। चलते हैं भेड़ों की नस्ल पे बात करते हैं। तो भेड़ों की नस्ल में दोस्तों सबसे पहले पढ़ेंगे हम चोकला। ठीक है दोस्तों, कौन सी दोस्तों? चोकला। चोकला दोस्तों इसको शेखावटी नस्ल भी बोलते हैं। ठीक है, और इसका ऊन जो है ना वो श्रेष्ठ, सबसे श्रेष्ठ किस्म का होता है। इसे भारत की मेरिनो भी कहते हैं। क्या दोस्तों? भारत की मरीनो है। तो मरीनो कहाँ की है? भारत की मरीनो है तो दोस्तों, तो मरीना, मरीनो आपकी है, मरीना नहीं है।
ऑस्ट्रेलिया की। मरीना मेरिनो जो है वो ऑस्ट्रेलिया की नस्ल है दोस्तों, ठीक है। कहाँ के हैं? ये है आपका जो शेखावाटी क्षेत्र, आपको पता होगा, सुजानगढ़, चूरू, सीकर, झुंझुनू आदि जो है शेखावाटी क्षेत्र है, वहाँ की फेमस है। दूसरी आपकी कौन सी है दोस्तों? तो वो है आपकी जैसलमेरी। कौन सी दोस्तों? जैसलमेरी। यह दोस्तों सर्वाधिक ऊन देने वाली है, ठीक है, सर्वाधिक ऊन देने वाली भेड़ है। यह लगभग तीन बार ऊन देती है साल में, तीन बार, ठीक है। इसकी ऊन सफ़ेद होती है दोस्तों, ठीक है। और कहाँ पे है? जैसलमेरी नाम से ही पता है, तो जैसलमेर, बाड़मेर और थोड़ा बहुत बीकानेर में भी मिलती है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं दोस्तों, नाली की बात करते हैं। नाली, नाली दोस्तों, नाली क्षेत्र कौन सा है? गंगानगर हनुमानगढ़। तो गंगानगर हनुमानगढ़ में थोड़ा बहुत चूरू झुंझुनू में ही, तो मेन इंपॉर्टेंट जो है वो गंगानगर हनुमानगढ़ है, ठीक है। तो गंगानगर हनुमानगढ़ में मिलती हैं, लंबे रेसे होते हैं, कालीन बनाने में किया जाता है, छोड़िए। आप नस्ल का याद रखिए, नस्ल कौन कौन सी है वो याद रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वहीं से बनता है आपका। मगरा जो है दोस्तों सर्वाधिक मांस देने वाली, मैं से मांस, मैं से मगरा, मैं से मांस, मैं से मगरा, तो सर्वाधिक मांस देने वाली मगरा दोस्तों, ठीक है। चलिए अगली देखते हैं, मारवाड़ी। मारवाड़ी नाम से ही पता है कि मारवाड़ क्षेत्र में मिलेगी, तो जोधपुर, बाड़मेर, जैसलमेर, जोधपुर, बाड़मेर, जैसलमेर, ठीक है दोस्तों। यही आपकी जो है सबसे ज़्यादा भेड़ है, सर्वाधिक भेड़ें जो है मारवाड़ी नस्ल की लगभग पैंतालीस प्रतिशत है, ठीक है। सबसे ज़्यादा जो है मारवाड़ी नस्ल की है। और मारवाड़ी आदमी भाई देसी आदमी, तो रोग प्रतिरोधक क्षमता भी सबसे ज़्यादा इसी में होती है दोस्तों। रोग प्रतिरोधक क्षमता भी आपकी इसी में होती है दोस्तों, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे है दोस्तों आपकी सोनाड़ी या चनोदर। सोनाड़ी या चनोदर लंबे कान वाली नस्ल होती है दोस्तों। कहाँ पे? उदयपुर, डूंगरपुर और बांसवाड़ा में मिलती है। सोनाड़ी क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये सबसे ज़्यादा दूध देती है, वन लीटर पर वन लीटर मिल्क देती है दोस्तों ये, ठीक है। तो वन लीटर मिल्क देती है, इसलिए दोस्तों सोनाड़ी बोलते हैं इसको। पूगल, बीकानेर के पूगल में है दोस्तों, इसलिए इसका नाम पूगल ही रख दिया, ठीक है। आगे देखते हैं मालपुरी या अविका नगरी। सबको ही पता है मालपुरी कहाँ पे है, तो ये देसी नस्ल भी कहा जाता है, टोंक, बूंदी और जयपुर, ठीक है दोस्तों। मालपुरी तो है ही टोंक में ही मालपुरा तो है ना। मोटी ऊन होती है इसकी। खेरी नस्ल, यह भी सफ़ेद ऊन के लिए प्रसिद्ध है। जोधपुर, पाली एवं नागौर के घुमक्कड़ रेवड़ों में पाई जाती है दोस्तों।
चलिए दोस्तों, अब इससे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट याद कर लेते हैं। इस फैक्ट पे चले, इससे पहले हम दोस्तों एक शॉर्ट ट्रिक से जो वो है भेड़ों की सारी नस्ल पढ़ेंगे। शॉर्ट ट्रिक बाद में बताऊं? चलो बाद में बताता हूँ शॉर्ट ट्रिक ना, शॉर्ट ट्रिक आपको सबसे लास्ट में करवा दूंगा मैं। दोस्तों एशिया की सबसे बड़ी ऊन मंडी कहाँ पे है? तो एशिया की सबसे बड़ी ऊन मंडी है आपकी बीकानेर में। कहाँ पे? बीकानेर में। एशिया की ऊन मंडी कहाँ पे है? बीकानेर में है। अब कुछ लोगों को डाउट आ जाएगा, बोलेगा सर राजस्थान की कौन सी है? तो फिर राजस्थान की भी बीकानेर है भाई। जब एशिया है तो राजस्थान एशिया से बड़ा थोड़ी है। चलिए, राजस्थान ऊन उत्पादन में देश में प्रथम है। जब ऊन मंडी सबसे बड़ी है तो प्रथम ही होगा। सर्वाधिक ऊन कहाँ? जोधपुर, बीकानेर और नागौर में। न्यूनतम कहाँ पे है? झालावाड़ में। भी हमने जो नस्ल पढ़ी, आपने कहीं पे भी सुना झालावाड़ का नाम? कोई सी भी नस्ल झालावाड़ से मिली तो ऑब्वियसली न्यूनतम वहीं पे होगी, है ना। चलिए आगे देखते हैं। राजस्थान की भेड़ों से अन्य राज्यों के मुकाबले तीन गुना अधिक ऊन मिलती है, ठीक है। चोकला, मगरा और नाली नस्लों की ऊन विश्व में बेजोड़ गलीचे, इनकी दरिया बनाने में, ठीक है, और इनकी खाद जो है। चलिए दोस्तों अगला ये यहाँ से क्वेश्चंस बन जाता है दोस्तों, तो ये आप याद रखिए क्योंकि यहाँ से क्वेश्चंस कभी-कभी बन जाता है, ठीक है। चलिए दोस्तों, केंद्रीय भेड़ प्रजनन केंद्र कहाँ पे है? सभी को पता है। केंद्रीय भेड़ प्रजनन केंद्र कहाँ पे है दोस्तों? कहाँ पे है? तो केंद्रीय भेड़ प्रजनन केंद्र आपका वो है अविका नगर टोंक में। कहाँ पे दोस्तों? अविका नगर टोंक में। तो अब ये तो सबने याद ही कर रखा है, सबने रट ही रखा होगा, केंद्रीय भेड़ प्रजनन, केंद्रीय भेड़ प्रजनन। तो दोस्तों इसका उपकेंद्र कहाँ पे है भाई? इसका उपकेंद्र कहाँ है, कोई बताएगा? तो इसका उपकेंद्र है कहाँ पे? बीछवाल में। कहाँ पे दोस्तों? बीछवाल बीकानेर में, ठीक है। तो सब लोग सिर्फ केंद्रीय भेड़ प्रजनन केंद्र याद करते हैं, हम उपकेंद्र भी याद करेंगे दोस्तों, कुछ अलग याद करेंगे, ठीक है। राज्य भेड़ प्रजनन केंद्र कहाँ पे है? तो राज्य भेड़ प्रजनन केंद्र आपका चित्तौड़गढ़, जयपुर, फतेहपुर सीकर और बांकलिया नागौर, इतनी जगह पे है दोस्तों, ठीक है। चलिए अविका नगरी टोंक के अंदर बकरी का भी है अनुसंधान केंद्र, ठीक है। और दोस्तों आपका खरगोश प्रजनन एवं अनुसंधान केंद्र भी वहीं पर है दोस्तों, ये भी याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। केंद्रीय ऊन विकास बोर्ड कहाँ पे है? तो केंद्रीय ऊन विकास बोर्ड जो दोस्तों वो आपका जोधपुर में है। कहाँ पे? जोधपुर में दोस्तों, ठीक है। केंद्रीय ऊन विश्लेषण प्रयोगशाला कहाँ पे है? तो वो बीकानेर में है, ठीक है। विकास, विकास जोधपुर में होगा, जोधपुर वाले विकास करते हैं, ठीक है। विश्लेषण है बीकानेर वाले जो रहते हैं ना, वो पाटा संस्कृति वैसे ही फेमस है, पाटों पे बैठे बैठे विश्लेषण ही करते हैं, चर्चा ही करते हैं उस पर, ठीक है। काम धाम उनको कुछ नहीं करना है तो वो विश्लेषण करेंगे बीकानेर वाले, ठीक है। और <clears throat> सबसे पढ़े लिखे सबसे अच्छे लोग जो होते हैं वो प्रशिक्षण देंगे, तो जयपुर वाले जो रहते हैं दोस्तों वो आपके प्रशिक्षण देते हैं, ठीक है। तो याद रखिए विकास जोधपुर वाले करेंगे, विश्लेषण बीकानेर वाले करेंगे, और प्रशिक्षण जो दोस्तों वो कौन देगा? वो आपका जयपुर वाले देंगे, ठीक है दोस्तों। वुलन मिल्स पढ़ चुके हैं, एशिया के अंदर हैं, परंतु स्पिनिंग मिल्स कहाँ पे है भाई? स्पिनिंग मिल्स ये कहाँ पे है, कोई बताएगा? तो ये है दोस्तों आपकी एक तो लाडनू में है, ठीक है, और दूसरी आपकी कहाँ पे है? चूरू में दोस्तों। कहाँ पे? चूरू में। तो स्पिनिंग मिल्स लाडनू और चूरू के अंदर, वुलन मिल्स बीकानेर में। तो क्लियर हो गया दोस्तों। केंद्रीय भेड़ प्रजनन अविका नगर टोंक, उप केंद्र जो है बीकानेर बीछवाल में है। राज्य भेड़ प्रजनन केंद्र आपका चित्तौड़गढ़, जयपुर, फतेहपुर और बांकलिया नागौर के अंदर। विकास जोधपुर वाले करते हैं, विश्लेषण बीकानेर वाले करते हैं, और प्रशिक्षण जो है वो जयपुर वाले देते हैं। स्पिनिंग मिल्स कहाँ पे हैं? लाडनू और चूरू के अंदर दोस्तों। तो ये आपका कंप्लीट जो है वो भेड़ों का हो गया दोस्तों। तो अब लास्ट में ट्रिक जो है भेड़ों से जुड़ी हुई, वो ट्रिक हम देख लेते हैं दोस्तों। वो ट्रिक हम देखते हैं, तो वो है आपकी मामा नाम सोचो बापू।
माँ से मारवाड़ी, माँ से मालपुरी, ना से नाली, मैं से मैं से क्या है दोस्तों? मैं से है आपकी नाली के पास में ही मगरा। सो से क्या है दोस्तों? तो सो से आपकी सोनाड़ी या चनोथर। चो से क्या है दोस्तों? चोकला। भारत की मरीनो भी बोलते हैं। बा से दोस्तों क्या है? तो बा से आपकी कौन सी है? बागड़ी है। ठीक है, पू से कौन सी है दोस्तों? पुगल है। खे से आपकी खेरी और जे से अब मेरे पास जगह नहीं बची तो जे से है कौन सी? जैसलमेर वाली। ठीक है दोस्तों, तो ये आपकी सारी भैंसों, सॉरी माफ़ कीजिए, जो आपकी भेड़ें हैं उनकी नस्ल एक साथ हो गई। बापू नाम सोचो, मामा नाम सोचो बापू खेजे, मामा नाम सोचो बापू खेजे। ठीक है दोस्तों, thank you, keep watching and keep loving. Please like, subscribe और शेयर को शेयर करें चैनल को। ओके।